Hello everyone, this is Alex Smith, welcome to Knowledge Ambition. स्वागत है आपका नॉलेज ambition के इस सेशन में। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं देश के सबसे ऊंचे cricket stadium के बारे में। जी हाँ, Himachal Pradesh के डिस्ट्रिक्ट Lahaul-Spiti में जो है वो देश का सबसे ऊंचा cricket stadium बनने जा रहा है with the capacity of ten thousand spectators. तो इसी के बारे में हम डिटेल में यहाँ पर बात करेंगे, आपको वीडियो के एंड तक बने रहना है। स्टार्ट करने से पहले यदि आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि आने वाले सभी रेगुलर अपडेट जो हैं आप तक रेगुलरली पहुंचते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये देश का सबसे ऊंचा cricket stadium होगा जो कि Lahaul-Spiti के डिस्ट्रिक्ट सॉरी Himachal Pradesh के डिस्ट्रिक्ट Lahaul-Spiti में बनेगा। ये आप तस्वीर में यहाँ पर देख सकते हो, ये आपका Lahaul-Spiti के इस जगह पर ये बनेगा, Lahaul-Spiti के Sissu में। ये साथ में आपकी Sissu लेक है, यहीं पर जो है ये stadium बनेगा जो कि देश का सबसे ऊंचाई पर स्थित cricket stadium होगा और इसकी कैपेसिटी कुल टेन थाउजेंड स्पेक्टेटर्स की होगी, with the capacity of ten thousand spectators. The first hurdle for construction of the cricket stadium at the highest altitude in the country has been overcome in Sissu of Himachal Pradesh tribal district of the Lahaul-Spiti. जो पहली बाधा थी Himachal Pradesh के जिला Lahaul-Spiti के Sissu में जो है ये cricket stadium बनने जा रहा था। एक्चुअली इसका वर्क जो है वो सात साल पहले ही स्टार्ट हो चुका था। ये जो प्रोसेस था इसे बनाने का ये सात साल पहले स्टार्ट किया गया था। इसकी शुरुआत की गई थी कि यहाँ पर जो है Sissu में जो है एक cricket stadium बनाया जाएगा जो कि देश का हाईएस्ट एल्टीट्यूड पर बनने वाला जो है एक cricket stadium होगा। लेकिन पहली बाधा जो है इसकी अब जाकर पूरी हुई है, अब जाके दूर हुई है। तो अब जो है यहाँ पर कंस्ट्रक्ट किया जाएगा। The local panchayat and revenue department has sent the file to the forest department after the demarcation of the thirty eight bighas of the land for the stadium. Local panchayat और Revenue Department ने जो है अब फाइल सबमिट कर दी है Forest Department को after the demarcation of the thirty eight bighas. Total जो है अड़तीस बीघा ज़मीन पर ये stadium बनाया जाएगा। तो इसी की demarcation के बाद जो है फाइल भेज दी गई है Forest Department को local Panchayat और Revenue Department द्वारा। The Forest Department is now waiting for the letter of intent from the Himachal Pradesh government. The process of land acquisition for the stadium is in progress. और Forest Department द्वारा, अ, वेट किया जा रहा है जो कि आपका लेटर ऑफ इंटेंट है। जैसे ही Himachal Pradesh government द्वारा लेटर ऑफ इंटेंट दिया जाएगा जो अनुमति है वो दी जाएगी, वैसे ही ये प्रोसेस शुरू हो जाएगा। जो land acquisition का प्रोजेस प्रोग्रेस है stadium के लिए वो आपका ऑलरेडी प्रोग्रेस में है। टोटल 38 bighas पर जो है ये stadium बनाया जाएगा। The Lahaul Spiti district cricket association started the stadium construction exercise at the Sissu seven years ago. तो जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, Lahaul-Spiti डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट एसोसिएशन ने जो है ये कंस्ट्रक्शन की जो एक्सरसाइज है ये सात साल पहले ही शुरू कर दी थी, क्योंकि Sissu में जो है वो cricket stadium बनाया जाएगा, तब से ये आपकी योजना बनाई जा रही है सात साल पहले से ही। अब जाकर इसकी कुछ बाधाएँ दूर हुई हैं और अब जाकर जो है फाइल्स भेजी गई है Forest Department को, और Forest Department जो है वेट कर रहा है लेटर ऑफ इंटेंट का from the government of Himachal Pradesh. और इसके अलावा मैं आपको बता दूँ कि ये जो cricket stadium है ये हाईएस्ट एल्टीट्यूड पर बनने वाला cricket stadium है। कंट्री का हाईएस्ट एल्टीट्यूड पर cricket stadium होगा with the capacity of ten thousand spectators, built at an altitude of eleven thousand feet. Eleven thousand feet की ऊंचाई पर जो है ये बनाया जाएगा। Just eight kilometre from the north portal of the Rohtang. तो रोहतांग टनल से जस्ट एट किलोमीटर की दूरी पर ये स्थित है on the north portal. At present Chail in Solan has the highest cricket stadium in the country at an altitude of seven thousand five hundred feet. Chail जो आपका एक क्रिकेट ग्राउंड है, stadium नहीं है। चायल जो कि सोलन में है, ये इंडिया का नहीं, ये विश्व का सबसे ऊंचाई पर स्थित जो है वो क्रिकेट प्लेग्राउंड है प्रेजेंट टाइम पे, with the with an altitude of seven thousand five hundred feet, which was built by Maharaja Bhupendra Singh of Patiala. और ये बनाया गया था राजा भूपेंद्र सिंह ऑफ पटियाला के द्वारा 1891 में। तो ये भी इम्पॉर्टेंट है। The stadium will benefit the cricketers of Lahaul-Spiti as well as Chamba, Pangi, Kilar and Kullu and Mandi. तो इन सभी को जो है इस stadium से बेनिफिट होगा। The president of the Lahaul-Spiti cricket association कौन है? सुरेंद्र ठाकुर। उन्होंने क्लेम किया है कि stadium जो है वो आपका डोनेशंस पर ही बनेगा। Stadium will be built with the donations. Donations के थ्रू ही ये stadium का निर्माण कार्य जो है वो पूरा किया जाएगा। The file of 38 bighas of land for the construction of the stadium has been completed and the preliminary formalities have been submitted to the forest department. जो भी शुरुआती आपकी फॉर्मेलिटीज़ थी और 38 bighas जो आपका 38 बीघा लैंड का था उसकी फ़ाइल जो है वो Forest Department को भेज दी गई है। मैं आपको ये पहले ही बता चुका हूँ। और Forest Department द्वारा वेट किया जा रहा है लेटर ऑफ इंटेंट का from the government of Himachal Pradesh. तो जैसे ही लेटर ऑफ इंटेंट प्राप्त होता है Forest Department को, उसके बाद इसका निर्माण कार्य जो है वो शुरू हो जाएगा।
Meanwhile, District Sports Officer and SDM Keylong Rajesh Bhandari said that 38 bighas of land has been given to the Lahaul-Spiti Cricket Association for the construction of the cricket stadium near Sissu Lake. तो लेक मैं आपको बता चुका हूँ, Sissu लेक के नज़दीक ही ये बनेगा। This stadium is in preference to Doctor Ramlal Markande. Markande said, Ramlal Markande द्वारा कहा गया कि government could issue a letter of intent for the construction of the stadium soon and send the land acquisition file to the to Dehradun. तो डॉक्टर रामलाल मार्कंडे द्वारा भी कहा गया कि गवर्नमेंट द्वारा जो है वो जल्द ही लेटर ऑफ इंटेंट दिया जाएगा for the construction of the stadium. जल्द ही ये लेटर ऑफ इंटेंट जो है वो दिया जाएगा और लैंड एक्विजिशन की फ़ाइल जो है वो देहरादून भेज दी गई है। तो इसी के साथ जैसे ही लेटर ऑफ इंटेंट प्रोवाइड करवाया जाता है गवर्नमेंट ऑफ Himachal Pradesh के द्वारा, तो उसी के साथ जो है ये निर्माण कार्य स्टार्ट हो जाएगा और ये देश का हाईएस्ट एल्टीट्यूड पर बनने वाला जो है वो पहला cricket stadium होगा। तो इस वीडियो में यही जानकारी थी। ये वर्ल्ड सॉरी इंडिया का हाईएस्ट एल्टीट्यूड पर बनने वाला जो है वो cricket stadium होगा। इसके अलावा आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि इंडिया का जो हाईएस्ट सॉरी जो लार्जेस्ट कैपेसिटी वाला cricket stadium है वो कौन सा है। तो इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने सभी फ्रेंड्स से शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि आने वाले सभी रेगुलर अपडेट जो है आप तक रेगुलरली पहुंचते रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and best of luck for your bright future.